Hello friends, today's date is twenty third of April 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा आर्टिकल है वो सूर्य तिलक के बारे में। क्यों सुर्खियों में? सुर्खियों में इसलिए है कि रामनवमी के दिन भगवान राम का जो मंदिर है अयोध्या में, इस पर जो मूर्ति बनी हुई है, इस मंदिर में भगवान राम की गर्भगृह में रखी गई मूर्ति, इस पर सूर्य तिलक के द्वारा इनके माथे पर तिलक किया गया था। अब ये किस प्रकार से हुआ था? यहाँ पर रिफ्लेक्शन थ्योरी का यूज़ किया गया था और इसके लिए एस्ट्रोफिजिक्स का यूज़ किया गया था। इसमें क्या हुआ था, अलग अलग मिरर रखे गए थे। अब ये मिरर है, सबसे पहले बाहर मिरर रखा गया, यहाँ पर सनलाइट पड़ी, सूर्य की किरणें पड़ी, फिर यहाँ से रिफ्लेक्ट होके ये जो पाइप के अंदर मिरर रखा गया था उस पर रिफ्लेक्ट होके पड़ी, फिर अंदर एक और मिरर रखा गया था। इस प्रकार रिफ्लेक्ट होते हुए सीधे भगवान राम जी के तिलक बनाए, इन्होंने माथे पर तिलक बनाए। इस प्रकार से रिफ्लेक्शन थ्योरी का यूज़ किया गया था। अब ये जो किसने बनाया है, इसे इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स के द्वारा बनाया गया, आई आई ए के द्वारा बनाया गया था। अब ये है ना हर वर्ष होगा, हर वर्ष है रामनवमी के दिन ये इस प्रकार से देखने को मिलेगा। अब ये कैसे होगा, क्यों होगा हर साल? हर साल इसलिए होगा कि इसे थोड़ा बहुत चेंज करना पड़ेगा। अब इसमें है ना हिंदू नववर्ष का उपयोग किया गया है, हिंदू कैलेंडर का उपयोग करके इसे बनाया गया है। अब हिंदू कैलेंडर क्या होता है, देखो एक होता है ग्रेगोरियन कैलेंडर, आप सबको पता होगा। ग्रेगोरियन कैलेंडर है ना वो सौर वर्ष पे आधारित है। सौर वर्ष मतलब सोलर सिस्टम पर बेस्ड है। सोलर सिस्टम बेस्ड है मतलब ये जो सूर्य होता है उसके चारों ओर पृथ्वी अपना जो परिक्रमा करती है उसे कितना टाइम लगता है, तो सूर्य के चारों ओर पृथ्वी को अपना परिक्रमा जो काल है उसे पूरा करने में तीन सौ पैंसठ दिन लगते हैं। तो इस तीन सौ पैंसठ दिन के आधार पर ग्रेगोरियन कैलेंडर को तैयार किया गया। हम जिस ग्रेगोरियन कैलेंडर को फॉलो करते हैं जनवरी फरवरी वाला, वो ग्रेगोरियन कैलेंडर है, वो सोलर सिस्टम पर आधारित है, यानी कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर अपनी परिक्रमा पूरा करने में कितना समय लगाती है उस पर बेस्ड है। और ये जो यहाँ पर रामनवमी वगैरह सेलिब्रेट की जाती है ये हिंदू कैलेंडर पर आधारित होती है। और जो हिंदू कैलेंडर है वो चंद्र पर फॉलो किया जाता है। चंद्र पे कैसे फॉलो किया जाता है, मतलब यहाँ पर ये है मून है और ये है अर्थ है। अभी मून है वो अर्थ के चारों ओर अपनी परिक्रमा पूरे करने में कितना समय लेता है, तो हिंदू कैलेंडर इस पे बेस्ड होता है। तो ये पूरा मून है वो अर्थ के चारों ओर अपनी परिक्रमा पूरी करने में तीन सौ चौवन दिन लेता है, थ्री हंड्रेड फिफ्टी फोर डेज लेता है मून पृथ्वी के चारों ओर अपनी परिक्रमा पूरी करने के लिए। इसलिए यहाँ पर है ना अलग दिन होंगे, यहाँ पर दिन अलग होंगे, ये संख्या चेंज होती रहेगी। यानी कि आज जिस डेट पे रामनवमी मनाई गई अगले साल उस डेट पे रामनवमी मनाई जाए ये जरूरी नहीं है। तो इसके लिए क्या इसको मूव करना होगा, हर बार जाके मैन्युअली इसको चेंज करना पड़ेगा। जहाँ जहाँ ये लगा है ना वो सनलाइट के अकॉर्डिंग इसे चेंज करते रहना पड़ेगा, तभी जाके ये भगवान राम जी के यहाँ पे तिलक बनेगा सनलाइट से। तो ये पूरा इस प्रकार से ये बनाया गया था। अब एस्ट्रोफिजिक्स के बारे में हमने देख लिया, तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स ये है क्या, भारतीय खगोल भौतिकी संस्था। ये है ना एक ऑटोनोमस संस्था है। कार्य क्या करती है, ये एस्ट्रोफिजिक्स से संबंधित कार्य करती है। कौन से विभाग के अंतर्गत आती है, ये विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग यानी कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट, उसके अंतर्गत ये कार्य करती है। ये एक ऑटोनोमस बॉडी है जो कि एस्ट्रो समय एस्ट्रोफिजिक्स से संबंधित कार्य करती है। कहाँ का कहाँ ये कार्य केंद्र है इसके? तमिलनाडु में है, कर्नाटक में है, कर्नाटक और हेनले लद्दाख में इसके केंद्र बने हुए, वहाँ से ये कार्य करती है। तो ये हमारा पूरा जो आर्टिकल था वो सूर्य तिलक के बारे में था। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो प्लेस एंड न्यूज़ से संबंधित है, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है यूक्रेन क्योंकि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में, तो यहाँ पर जो चेरन हाईवे वो न्यूज़ में बनाया गया क्योंकि यहाँ पर रशिया ने अटैक किया है। हमारे लिए न्यूज़ तो इंपॉर्टेंट है नहीं, हम देख लेते हैं चेरन हाईवे की लोकेशन। ये रहा चेरन हाईवे, कहाँ पर लोकेटेड है ये? सबसे पहले ये यूक्रेन में लोकेटेड है, पहला पॉइंट आपको ये पता होना चाहिए। यूक्रेन के चारों ओर कौन कौन से देश है जिससे यूक्रेन से बाउंड्री लगती है? तो ये Romania, Hungary, Slovakia, Poland, Belarus, Russia, यहाँ पर ब्लैक सी है, यहाँ पे मोल्डोवा है, सी एफ ओजोव है, इनसे यूक्रेन की बाउंड्री लगती है, तो इनके बारे में आइडिया होना चाहिए। स्लोवाकिया ऑल्सो न्यूज़ में, तो स्लोवाकिया के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो ठीक है, ये यूक्रेन तो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था, तो इसके बारे में ये यूक्रेन की कैपिटल है कीव, तो इसके बारे में आइडिया होना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो भी प्लेस एंड न्यूज़ और मैप से संबंधित है और यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक है। न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए पीटर पेलेग्रिनी है ना, ये स्लोवाकिया के नए राष्ट्रपति बन गए, तो ये सुर्खियाँ तो हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यूपीएससी डायरेक्ट क्वेश्चन कभी नहीं पूछेगा कि स्लोवाकिया के नए राष्ट्रपति कौन बने। बाकी एग्जाम में पूछा जा सकता तो आप नाम याद रख सकते हो, आपको अदर एग्जाम देना है तो। बाकी स्लोवाकिया की आपको लोकेशन ध्यान होनी चाहिए। अभी ये ज़्यादा न्यूज़ में इसलिए है, ये जो नए राष्ट्रपति है ना पीटर पेलेग्रिनी, ये प्रो रशियन है, यानी कि रशिया को सपोर्ट करते हैं। इनसे जो पहले राष्ट्रपति थे ये प्रो यूएसए थे, मतलब अमेरिका के सपोर्टर थे। अभी ये रशियन सपोर्टर हैं, तो यहाँ पर ये यूक्रेन पे जो रशिया का जो चल रहा है ना, यूक्रेन रशिया का, वहाँ पर ये रशिया का सपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर पूरा जो मामला है, माहौल है, वो बिगड़ता हुआ नजर आ सकता है, इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में आ गए। तो पीटर पेलेग्रिनी के बारे में थोड़ा आइडिया होना चाहिए। स्लोवाकिया की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए, यहाँ पर ये स्लोवाकिया है, तो यूक्रेन के जस्ट पीछे है, ठीक है, तो इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है, दुबई में काफ़ी रेन रेनफॉल देखने को मिली थी, तो ये अप्रत्याशित घटना थी, ऐसा है ना उन्नीस सौ उनचास के बाद में पहली बार देखने को मिला है। उन्नीस सौ उनचास में पहली बार देखने को मिला था जब दुबई में इतनी बड़ी लेवल पे बारिश देखने को मिली थी, तो ऐसा फिर से देखने को मिला है। तो प्रकृति से कोई भी पंगा नहीं ले सकता है, यही कहना होगा, क्योंकि अब दुबई जैसे शहर है वहाँ पे तो बारिश बहुत कम होती है, ठीक है, ज़्यादातर तो वहाँ पे सूखा ही सूखा पड़ता है, लेकिन वहाँ पे भी अगर वो डूब जाए तो प्रकृति से तो पंगा नहीं ले सकते, यही कहना होगा। नेक्स्ट जो है वो अल नीनो के बारे में। अल नीनो के बारे में तो वैसे हम नीचे देख ही लेंगे, पहले हम लेक करीबा के बारे में देख ले रहे हैं। ये देखो ऐसी इस प्रकार की न्यूज़ होती है वो भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। कैसी ये न्यूज़ यूपीएससी कैसे क्वेश्चन पूछेगा, यूपीएससी क्वेश्चन पूछेगा। अभी एक न्यूज़ थी, एक लेक है वो है सूखा, मतलब वहाँ पे बाढ़ के कारण या सूखे के कारण वो लेक है वो पानी अपना सोख रही है, पानी कम हो रहा है, तो कौन सी लेक है वो न्यूज़ में बनी हुई थी, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मतलब ऐसी कौन सी न्यूज़ है जो अल नीनो के कारण या किसी और वजह से जिसका पानी सूख रहा है, तो वो कौन सी लेक है, तो लेक करीबा है। तो अल नीनो के कारण ये जो लेक है इसका पानी कम हो रहा है, तो लेक करीबा। इस प्रकार से यूपीएससी घुमा के क्वेश्चन पूछ सकता है, जो करंट और जो आपका स्टेटिस्टिक्स टॉपिक है उन दोनों को मैच करके क्वेश्चन पूछ सकती है।
तो लेक करीबा के बारे में पता होना चाहिए, साथ साथ में इस न्यूज़ के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। ये देखो इसका पानी ना वो सोखे जा रहा है, ठीक है, किसके कारण? अल नीनो के कारण। अल नीनो क्या होता है हम नीचे देख लेंगे। तो पहले लेक करीबा के बारे में बात कर लेते हैं। करीबा की आपको लोकेशन पता होनी चाहिए। ये रहा लेक करीबा, कौन कौन से देशों के बीच में? ये ऊपर जाम्बिया, ये नीचे है जिम्बाब्वे, इन दोनों के बीच में ये बाउंड्री बनाती है। ये एक मैन मेड, मैन मेड का मतलब क्या होता है? मानव निर्मित लेक है, मानव निर्मित ये लेक है, ठीक है, मानव निर्मित सबसे बड़ी लेक है, मानव निर्मित सबसे बड़ी लेक है। दूसरा पॉइंट आपको पता, पहले मैन मेड लेक है, दूसरी ये मानव निर्मित सबसे बड़ी लेक है। दूसरा पॉइंट समझ में आ गया, कौन कौन से देशों के मध्य बाउंड्री बनाती है? तो पहले जिम्बाब्वे, ये रहा जिम्बाब्वे, दूसरा जाम्बिया, इन दोनों के मध्य बाउंड्री बनाती है। कौन सी यहाँ पर रिवर आती है? जाम्बेजी रिवर आती है, ये रहा जाम्बेजी रिवर। तीसरा पॉइंट भी पता होना चाहिए, जाम्बेजी रिवर यहाँ पर आती है, ठीक है जी। उसके अलावा यहाँ पर एक डैम भी बना है, डैम का नाम क्या है? करीबा डैम है। किस किस देशों को ये इलेक्ट्रिसिटी देता है? ये देता है जाम्बेजी, सॉरी जाम्बिया और जिम्बाब्वे को इलेक्ट्रिसिटी देने का काम करता है। अभी पानी सूख रहा है, ठीक है, इसी वजह से ये न्यूज़ है। पानी क्यों? अल नीनो की वजह से सूख रहा है। जाम्बिया की कैपिटल कौन सी है? लुसाका, ये रही लुसाका। फिर ये जिम्बाब्वे की हरारे, ये कैपिटल के बारे में भी आइडिया होना चाहिए। कुछ पोर्ट वगैरह है उनके बारे में भी आइडिया होना चाहिए। फिर इनसे किन किन देशों से बाउंड्री लगती है वो भी आइडिया होना चाहिए। तो ये हमारे लिए न्यूज़ में थी, हमने यहाँ पर देख लिया है। मानव निर्मित लेके जाम्बिया जिम्बाब्वे के बीच में सीमा बनाती है, ठीक है, बस ये हम पूरा देख चुके हैं। तो ये पूरा हमारा आर्टिकल इससे संबंधित है। नेक्स्ट जो है इंडियन ओशियन में अभी भविष्यवाणी की गई है, किसके द्वारा? आईएमडी, इंडियन जो मौसम विभाग है भारत का, उनके द्वारा भी भविष्यवाणी की गई। भविष्यवाणी ये कही गई है इनके द्वारा कि भारत में है ना अल नीनो के कारण अभी बारिश कम होगी, ये कहा गया है। अलग अलग रीजन दिए गए यहाँ पे, वहाँ पे इतनी बारिश होगी, वहाँ पे इतनी बारिश होगी। तो ये सारा देखने की जरूरत नहीं है कहाँ पर कितनी बारिश होगी कितनी नहीं होगी, पर इनके अकॉर्डिंग भारत में बारिश कम होगी। क्यों होगी? ये अल नीनो और ला नीनो के कारण होगी। तो ये पूरी एक बार, वैसे तो इसको कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन एक बार फिर से डिस्कस कर लेते हैं ये पूरा प्रोसेस होता क्या है। एक होता है अल नीनो, जिसपे भारत का जो पूरा मौसम सिस्टम टिका हुआ, एक होता है अल नीनो, दूसरा ला नीनो, दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट होता है इंडियन ओशियन डाइपोलर, या हम इसको एक बार देख लेंगे डिटेल में, बार बार आपको दिक्कत ना आए। और फिर होता है हमारा नॉर्मल जो रेन पैटर्न होता है वो, ठीक है। अब पहले बात करते हैं अल नीनो। अल नीनो क्या होता है? नॉर्मल दिनों की बात करते हैं, नॉर्मल दिनों में क्या स्थिति होती है, ये पूरे रीजन में स्थिति क्या होती है। देखो ये है ना, ये है पैसिफिक ओशियन, ये पूरा पैसिफिक ओशियन है, ये है नॉर्थ अमेरिका, ये है ऑस्ट्रेलिया, और इसके बीच में ये है पैसिफिक ओशियन। नॉर्मल दिनों में क्या होता है, नॉर्मल दिनों में ये जो साउथ अमेरिका है ना, यहाँ पर ये देश आते हैं, पेरू, चिल्ली वगैरह ये देश आते हैं। यहाँ पर बना होता है ठंडी हवा होती है, मतलब यहाँ पे जो करंट होती है वो कोल्ड करंट होती है। नॉर्मल दिनों में यहाँ पर कोल्ड करंट होती है, और कोल्ड करंट होगी तो यहाँ पर जो विंड प्रेशर कैसा होगा, मतलब यहाँ पर ठंडी हवाएं हैं, ठंडी जो करंट है, तो यहाँ पर प्रेशर कैसा होगा, ठंड में प्रेशर होता है वो कम होता है, तो यहाँ पर लो प्रेशर होता है, निम्न दाब होता है, निम्न दाब क्षेत्र होता है। और यहाँ पर, यहाँ पर होता है वार्म करंट। अब वार्म करंट है, प्रेशर कैसा होगा, हाई प्रेशर होगा, सॉरी यहाँ पर होगा हाई प्रेशर, जहाँ पर ठंडा है वहाँ पर हाई प्रेशर है, और जहाँ पे गर्म है वहाँ पर लो प्रेशर है। अब हवा हमेशा है ना लो से हाई की ओर चलती है, मतलब सॉरी हाई से लो की ओर, ये है ना हवा यूँ चलेगी। अब यहाँ से जो हवाएं है ना, जो ठंडा क्षेत्र है वहाँ से हवा है वो गर्म क्षेत्र की ओर चली जाएगी, यानी कि जो अमेरिका है ना, उत्तरी अमेरिका, सॉरी दक्षिण अमेरिका, यहाँ से हवाएं हैं वो ऑस्ट्रेलिया की ओर चली जाएगी। ये हवाएं ऑस्ट्रेलिया की ओर जा रही है। नॉर्मल दिनों की बात करें, अब नॉर्मल दिनों की ऑस्ट्रेलिया की ओर जाएगी तो यहाँ पर निम्न हाई क्षेत्र था, कहाँ पर, अमेरिका के पास में हाई क्षेत्र था, चिल्ली के पास में हाई क्षेत्र था, हाई दाब का क्षेत्र था, और जो ऑस्ट्रेलिया के वहाँ पे लो दाब का क्षेत्र था, तो वहाँ पर बारिश होगी, इंडिया पे बारिश होगी। नॉर्मल दिनों की बात कर रहे हैं। जब ये अल नीनो आएगा तब क्या होगा, अब अल नीनो में क्या स्थिति बनती है, अल नीनो में थोड़ी उल्टी स्थिति बन जाएगी। किस प्रकार से उल्टी स्थिति बनेगी, नॉर्मल दिनों में हमने देखा था यहाँ पर होता है हाई प्रेशर, यहाँ पर होता है लो प्रेशर, बट अल नीनो में क्या होता है, अल नीनो में है ना ये जो एरिया होता है यहाँ पर वार्म करंट आ जाती है। वार्म करंट आने से क्या होगा, यहाँ पर प्रेशर लो बन जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर लो प्रेशर होगा तो यहाँ पे जो प्रेशर था ना वो हाई बन जाएगा, क्योंकि यहाँ पर कोल्ड करंट आ जाएगी। अब हवाएं हमेशा आपने पहले ही देखा था हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलती थी, तो यहाँ पर लो प्रेशर होगा, हवा इधर चलेगी, इधर चलेगी मतलब यहाँ पर बारिश ज़्यादा होगी। कहाँ पर बारिश ज़्यादा होगी, अमेरिका के आसपास का रीजन है, साउथ अमेरिका के आसपास का रीजन, वहाँ पर बारिश ज़्यादा होगी। ऑस्ट्रेलिया के रीजन के आसपास बारिश नहीं होगी। ये पूरा प्रोसेस बन रहा है। इसके साथ साथ कुछ और गतिविधि बन रही है। क्या बन रही है, नॉर्मल दिनों में हवाई चल रही थी कहाँ, ये साउथ अमेरिका का रीजन था, इससे ऑस्ट्रेलिया की ओर, ठीक है, नॉर्मल दिनों में, तो यहाँ पर बारिश ज़्यादा हो रही थी। साथ ही साथ में यहाँ पर क्या थी, कोल्ड करंट थी, और यहाँ पे थी वार्म, तो ये वार्म करंट यूँ जाएगी ना तो नीचे से कि जो अच्छे अच्छा रीजन होता है, मतलब यहाँ पे जो भी मछलियाँ वगैरह है, न्यूट्रिएंट्स है, वो न्यूट्रिएंट्स वाला पानी ऊपर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ जो पानी था ठंडा था वो तो गर्म पानी की ओर चला गया, क्योंकि हवा भी गई तो ये पानी भी साथ में चला गया, तो यहाँ पे जो न्यूट्रिएंट्स वाला पानी था वो ऊपर आ जाएगा। यानी कि नॉर्मल दिनों में ऑस्ट्रेलिया के आसपास तो भारी बारिश होती है, और जो अमेरिका का रीजन है ना वहाँ पर क्या होता है, मत्स्य पालन अच्छा होता है। साउथ अमेरिका के यहाँ पर मछली वगैरह अच्छी देखने को मिलती है नॉर्मल दिनों में। क्यों? क्योंकि ये ठंडा पानी होता है, नीचे जिसमें अच्छे न्यूट्रिएंट्स होते हैं ऊपर आ जाते हैं, तो मछलियाँ भी साथ में ऊपर आ जाती, तो यहाँ पे मत्स्य पालन अच्छा होता है। ऑस्ट्रेलिया के आसपास बारिश अच्छी होती है, भारत के आसपास बारिश अच्छी होती है नॉर्मल दिनों में। लान अल नीनो में क्या होता है, अल नीनो में यूँ होता है, यहाँ पर गर्म बुरा हो जाता है, ये गर्म जलधारा आ जाती है, तो ऑस्ट्रेलिया के आसपास बारिश नहीं होती है। और ये जो साउथ अमेरिका होता है यहाँ पे बारिश ज़्यादा होती है, बट यहाँ पे मत्स्य पालन नहीं होता है, क्योंकि जो यहाँ पर लो प्रेशर ऑलरेडी है, तो यहाँ पे तो जो अच्छा पानी था न्यूट्रिएंट्स वाला वो ऊपर आएगा ही नहीं, ऊपर नहीं आएगा। इसका मतलब यहाँ पे बारिश, बारिश तो होगी, बट ये जो मत्स्य वाला पानी आ रहा था जिसमें न्यूट्रिएंट्स थे, जिसमें पोषक तत्व थे, वो नहीं आएगा, तो यहाँ पे मत्स्य पालन अच्छा नहीं होगा। ये अल नीनो और नॉर्मल दिनों में हो रहा है। अब ला नीनो में क्या होता है, लानिनो आप समझोगे, यहाँ ये देख लो, यहाँ पे नॉर्मल दिनों में क्या था, ठंडा पानी था, यहाँ पे गर्म था, पर लानिनो के दिनों में यहाँ पर और भी ज़्यादा गर्म पानी आ जाएगा, और सॉरी और भी ज़्यादा ठंडा आ जाएगा, जो नॉर्मल दिनों में था उससे भी ज़्यादा ठंडा हो जाएगा। यहाँ पर हाई प्रेशर और भी ज़्यादा बनेगा, ठंडा पानी ज़्यादा होगा, हाई प्रेशर ज़्यादा बनेगा, हाई प्रेशर ज़्यादा बनेगा यानी कि जो वाइड विंड थी वो इधर और भी ज़्यादा जाएगी, जो ट्रेड विंड थी यहाँ और भी ज़्यादा जाएगी, यहाँ ज़्यादा जाएगी, यहाँ की इसको बारिश यहाँ पर बहुत ज़्यादा होगी। ऑस्ट्रेलिया और भारत के आसपास बारिश बहुत ही ज़्यादा होगी, बहुत ज़्यादा होगी। इसका मतलब पानी यहाँ से ज़्यादा जा रहा है, तो यहाँ पे जो अपवेलिंग करके पानी ऊपर आ रहा था, पोषक तत्व वाला मछलियों वाला पानी ऊपर आ रहा था, वो और भी ज़्यादा आएगा, यानी कि यहाँ पर मत्स्य पालन और अच्छा होगा। ये दोनों में डिफरेंस है, अल नीनो ला नीनो। ला नीनो मतलब भारत में बारिश ला, ला नीनो का मतलब भारत में बारिश आएगी, अल नीनो का मतलब भारत से जाएगी, भारत में नहीं होगी अल नीनो के दिनों में। अब कुछ इन दोनों में अंतर भी है, देख लो, ये अल नीनो ये ला नीनो, दोनों में क्या होता है, ये पैसिफिक एशियन में ओशियन में ट्रेड विंड होती है। ट्रेड विंड कौन सी थी हमने देखा था, ये ट्रेड विंड ऊपर से जो चलती है ना, ये ट्रेड विंड है। तो पैसिफिक ओशियन में ट्रेड विंड होती है, वो वीक पड़ जाती है, वीक पड़ जाती है, इसका मतलब क्या है, हमारे यहाँ पे बारिश नहीं होगी। लानिनो में ट्रेड विंड होती है, वो वीक नहीं पड़ेगी, स्ट्रांग हो जाती है और मजबूत होगी, मतलब बारिश ज़्यादा होगी। पहला पॉइंट आपको समझ में आ गया, ट्रेड विंड होती है, अल नीनो में कमजोर पड़ेगी, लानिनो में मजबूत होगी, इसका मतलब बारिश होगी। दूसरा पॉइंट है, अल नीनो में पैसिफिक ओशियन होता है ना, वहां पर क्या होता है, पैसिफिक ओशियन वार्मर हो जाता है। पैसिफिक ओशियन हमने देखा था, अल नीनो में वार्मर हो जाता है, लानिनो में ये कोल्डेस्ट हो जाता है और भी ज़्यादा ठंडा हो जाता है। फिर अल नीनो में अपवेलिंग मतलब जो न्यूट्रिएंट्स वाला होता है, जहाँ पर पोषक तत्व अच्छे होते हैं, वो पानी ऊपर नहीं आएगा, लानिनो में अच्छा पानी आएगा, मत्स्य पालन अच्छा होगा। फिर अल नीनो में इंडिया का मानसून नहीं होगा और इंडिया में मानसून अच्छा होगा। अल नीनो अल नीनो हर दो तीन साल में देखने को मिल जाता है, लानिनो बहुत कम देखने को, चार साल में एक बार देखने को मिलता है। मतलब ये मोर फ्रिक्वेंट है, ये लेस फ्रिक्वेंट है, ये दोनों में अंतर है, ठीक है। दोनों में अंतर आपको समझ में आ गया अल नीनो और लानिनो के बारे में पूरा डिटेल में देख लिया। अब हम देख लेते हैं थोड़ा बहुत इंडियन ओशन डाइपोल के बारे में। आई इंडियन ओशन डाइपोल आईओडी के बारे में देख लेते हैं। आईओडी क्या होता है, एक होता है आईओडी पॉजिटिव, एक होता है आईओडी नेगेटिव। आईओडी पॉजिटिव का मतलब समझ लो भारत में बारिश अच्छी होगी, पॉजिटिव मतलब हमारे लिए पॉजिटिव है, यानी कि भारत में बारिश होगी। नेगेटिव मतलब कम होगी। ये कहाँ पर बनता है, जैसे हमने देखा था ना कि El Nino La Nino Pacific Ocean में बन रहा है, तो ये बनता है इंडियन ओशियन में। अब नॉर्मल दिनों में क्या होता है, नॉर्मल दिनों में जो इंडियन ओशियन होता है वहाँ पर अफ्रीका का आसपास का रीजन होता है, वहाँ पर तापमान ज़्यादा होता है, तापमान ज़्यादा होगा तो ओशियन के आसपास का जो रेंज होता है, करंट होती है, वो वार्म होगी, वार्म होगी मतलब यहाँ पर लो प्रेशर होगा, ऑस्ट्रेलिया के आसपास हाई प्रेशर होगा, विंड ऐसी चलेगी, भारत में बारिश अच्छी होगी। ये नॉर्मल दिनों में। पॉजिटिव में क्या होता है, आईओडी पॉजिटिव में, पॉजिटिव में यही होगा, यहाँ पर है ना और ज़्यादा वार्मर हो जाएगा, और ज़्यादा वार्मर होगा तो यहाँ से जो विंड होती है, जो करंट होती है, और भी इधर आएगी, यानी कि बारिश और भी ज़्यादा होगी। भारत आसपास रीजन में बारिश ज़्यादा होगी। पॉजिटिव मतलब बारिश ज़्यादा होगी क्योंकि विंड यहाँ पर ज़्यादा आएगी, यहाँ पर लो प्रेशर होगा, ठीक है। अब नेगेटिव का मतलब क्या होता है? नेगेटिव मतलब यहाँ पर कोल्ड बन जाएगा, यहाँ पर जो एरिया होगा ठंडा हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया के आसपास का एरिया गर्म हो जाएगा। विंड कैसी चलेगी? ऑस्ट्रेलिया की ओर चलेगी, या ऑस्ट्रेलिया में ज़्यादा बारिश होगी, भारत के आसपास में बारिश कम होगी। ये आईओडी में पूरा ऐसा सिस्टम। आईओडी नेगेटिव मतलब भारत में बारिश कम, आईओडी पॉजिटिव मतलब भारत में बारिश ज़्यादा, आईओडी पॉजिटिव मतलब इंडियन ओशियन के जो अफ्रीका का रीजन है वहाँ पर टेम्परेचर होगा वो हाई होगा, प्रेशर लो होगा। आईओडी नेगेटिव मतलब ऑस्ट्रेलिया के आसपास में टेम्परेचर हाई होगा और वहाँ पर प्रेशर लो होगा, विंड ऐसे चलेगी, ऑस्ट्रेलिया में बारिश ज़्यादा होगी। ये दोनों में अंतर समझ लो आईओडी के बारे में, ठीक है। बाद में देखने की जरूरत नहीं पड़े, स्पेसिफिक समझ लो। अब इंडिया की विंड पैटर्न के बारे में बात कर लेते हैं। इंडिया में बारिश कैसे कैसे होती है? एक तो होती है साउथ वेस्ट मानसून के दौरान। साउथ वेस्ट मानसून के दौरान अलिनो, लानिनो इन सब प्रकार से इधर से वो आती है, ठीक है, विंड आती है। फिर ये विंड होती है, इसी समुद्र के ऊपर से आती है, तो इसमें पानी होता है। फिर यहाँ से भारत में एंटर करती है। कब होता है ये? ये देखने को मिलता है, आप देख लो जून से स्टार्ट हो जाता है, फिर अगस्त सितंबर तक चलता है, अक्टूबर तक भी चलता है। तो इस प्रकार से ये चलता है। जून अप्रैल मान लो, अप्रैल से भी स्टार्ट हो जाता है और सितंबर तक चलता है भारत में साउथ वेस्ट मानसून। इस दौरान ये विंड आती है, फिर भारत के जो हिमालयन रीजन वहाँ टकराती और यहाँ से बारिश होना स्टार्ट हो जाती है, महाराष्ट्र में स्टार्ट हो जाती है। ये साउथ वेस्ट मानसून होता है। एक होता है नॉर्थ वेस्ट मानसून। नॉर्थ ये साउथ वेस्ट मानसून वाला है ना, ये पूरे भारत में बारिश करता है, ऑलमोस्ट सारी बारिश में हो जाती है। ये तीनों विंड जाएगी यहाँ से, ये नॉर्थ इंडिया में और वेस्ट इंडिया में कर देगी, और एक विंड यहाँ से बट के जाएगी, वो हो जाएगी कहाँ पर, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, वहाँ पर बारिश कर देगी। जब मानिसराव मेघालय वगैरह वहाँ पर बारिश भी ज़्यादा होती है। फिर होता है नॉर्थ ईस्ट मानसून, ये ऊपर से आता है मेडिटेरेनियन सी से होता हुआ, बट ये जो बारिश है ना ये यहीं पे करता है। कहाँ पर? जो तमिलनाडु है, कर्नाटक है, आंध्र प्रदेश है, वहाँ पर इसकी ज़्यादा बारिश देखने को मिलती है। नॉर्थ इंडिया में इसके कम होते हैं, नॉर्थ ईस्ट मानसून होता है उसमें नॉर्थ इंडिया में कम बारिश देखने को मिलती है। ये कब देखने को मिलता है? ये दिसंबर जनवरी में देखने को मिलता है, अक्टूबर से दिसंबर से जनवरी में देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से भारत में रेनफॉल होती है। तो ये पैटर्न दे रखा है, तो थोड़ा बहुत इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो किसके बारे में, हाइड्रोकार्बन के एक्सट्रैक्शन के बारे में बात करता है। हम ये नहीं देखेंगे कि इसको एक्सट्रैक्ट कैसे किया जाता है, हमारे लिए इतनी साइंस जाननी जरूरी नहीं है। हमें हाइड्रोकार्बन के बारे में पता होना चाहिए, हाइड्रोजन के बारे में बात होना चाहिए, ग्रे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के टाइप के बारे में पता होना चाहिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं हाइड्रोजन के टाइप के बारे में। हाइड्रोजन, ग्रे हाइड्रोजन, ब्लू और ग्रीन। ग्रे हाइड्रोजन क्या होता है, इसमें अगर इसका उपयोग करना है ना तो इसके लिए सबसे पहले आपको फॉसिल फ्यूल का उपयोग किया करना पड़ेगा। मतलब इसे बनाने के लिए फॉसिल फ्यूल, जैसे कि जैसे कि आप मान लो ऑयल है, अलग अलग प्रकार के होते हैं ना, पेट्रोल वगैरह, तो इनका उपयोग करके इसको बनाया जाता है।
इसको बनाने की इससे एनर्जी मिलती है, बट इसमें एक नुकसान यही है कि इसका जो बाई प्रोडक्ट बनता है ना वो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। मतलब आप ग्रे हाइड्रोजन बनाओगे उसमें नुकसान यही है कि कार्बन डाइऑक्साइड देखने को मिलती है, इसका मतलब ये सेफ नहीं है। दूसरा होता है ब्लू हाइड्रोजन, इसमें भी फॉसिल फ्यूल का उपयोग किया जाता है इसे बनाने के लिए, बट इसमें बायो का जो प्रोडक्ट होता है वो कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, बट इनको स्टोर कर दिया जाता है। बनता तो यही है बट इनकी स्टोर करने की भी व्यवस्था होती है। तो ब्लू हाइड्रोजन थोड़ा सेफ है क्योंकि बनती तो कार्बन डाइऑक्साइड है, बट उनको स्टोर करने की व्यवस्था होती है, बट थोड़ा फिर भी कम है क्योंकि इनको स्टोर करना इतनी मगजमारी कौन करे। उसके बाद में आता है ग्रीन हाइड्रोजन। ग्रीन हाइड्रोजन को बनाने के लिए सोलर है एनर्जी, विंड एनर्जी, इनका उपयोग करना कर किया जाता है। अब ये तो काफ़ी सेफ होती है, इनमें खुद में ये का सारी मात्रा नहीं होती, मतलब इनमें ये खुद भी पॉल्यूटेड नहीं होती, इन्वायरमेंट की बेटर, इन्वायरमेंट के लिए ये बेटर होती है। कौन सी? ग्रीन हाइड्रोजन, जिससे बनाई जाती है सोलर और विंड एनर्जी वगैरह इनसे बनाई जाती है, ठीक है। इनसे जो इलेक्ट्रिसिटी उपयोग करी जाती है, इनमें बाई प्रोडक्ट क्या बनता है, इनमें वाटर बनता है, ऑक्सीजन बनता है, इसका मतलब ये अच्छी है। तो ग्रीन हाइड्रोजन बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाती है। इनमें बाई प्रोडक्ट क्या होता है तीनों में आपको पता होना चाहिए। ग्रे में, ब्लू में कार्बन डाइऑक्साइड होता है दोनों में, जो ब्लू में कार्बन मोनोऑक्साइड भी होता है, बट ब्लू में क्या होता है अंतर, इनको कैप्चर किया जाता है, ग्रीन में कैप्चर नहीं किया जाता है। ग्रीन की बारे में बात करें तो ग्रीन में वाटर वेपर होता है, ऑक्सीजन होता है, तो वो इनको कैप्चर करने की आवश्यकता नहीं होती, काफ़ी सेफ होता है ग्रीन हाइड्रोजन। तो ग्रीन काफ़ी सेफ है, और ग्रे और जो ब्लू है वो सेफ कम है, ठीक है, ये पूरा है। अब इसमें एक टर्म यूज़ की है केरोजन के बारे में। तो हाइड्रोजन को कैसे एक्सट्रैक्ट किया जाता है वो हमने देख ही लिया कि उसमें एक पाइप डाली जाती है, उसके माध्यम से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। बट हम बात कर रहे हैं केरोजन की। केरोजन क्यों है, क्या वर्ड है? केरोजन एक प्रकार का कार्बनिक पदार्थ है, यानी कार्बन का ही पदार्थ है। ये है ना, इसको बाहर निकालने के लिए कार्बनिक जो सॉल्वेंट होते हैं ना, जैसे अलग अलग प्रकार से हम पेट्रोल वगैरह बाहर निकालते हैं, उस प्रकार से इसे नहीं निकाला जाता, बिकॉज कि ये सॉल्वेंट में घुलनशील यानी कि घुलता नहीं है, उनमें विलय नहीं होता, मिलता नहीं है। तो केरोजन एक कार्बनिक पदार्थ है, ये कार्बनिक सॉल्वेंट होता है, बट इसका सॉल्वेंट का उपयोग करके इसको नहीं निकाला जाता है। क्यों? क्योंकि ये घुलनशील होता नहीं है, अघुलनशील होता है, मिलता नहीं है। ये कहाँ पर ये पाया जाता है? ये अर्थ की क्रस्ट में पाया जाता है। नब्बे प्रतिशत जो कार्बन है वो केरोजन के रूप में ही है, मतलब नब्बे प्रतिशत जो कार्बन है उसका ये प्रतिनिधित्व करता है। अब इसके सोर्स क्या है? चट्टानों वगैरह में पाया जाता है। बाहर कैसे निकलता है? थर्मल क्रैकिंग का उपयोग करके। थर्मल क्रैकिंग में क्या होता है, ये क्रस्ट है, यहाँ पर एक पाइप डाली जाएगी, गर्म पाइप डाली जाएगी, फिर इसको यहाँ पे गर्म किया जाएगा, फिर ये पाइप बंद न हो, इस प्रकार से इसे निकाला जाता है। तो थर्मल क्रैकिंग का उपयोग करके इसे बाहर निकाला जाता है। और ये किससे बना होता है? जो सेवाल वगैरह काफ़ी टाइम से पुराने एलगी वगैरह होते हैं, वुडी प्लांट वगैरह होते हैं, उनसे ये बना होता है। ये भारी भी होता है, हल्के भी होते हैं, और तेल वगैरह होते हैं, उनके तरह ही काम करते हैं, मतलब उनसे पहला रूप होता है। तो ये थोड़ा बहुत केरोजन के बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट है मुदुमलाई टाइगर रिजर्व के बारे में। न्यूज़ में क्यों हमें नहीं देखेंगे, क्योंकि एक यहाँ पे ये डॉग है ना, डॉग में कुछ स्किन के डिजीज देखने को मिले हैं, इसलिए हम नहीं देखेंगे। हम बात करते हैं मुदुमलाई टाइगर रिजर्व के बारे में। सबसे पहले लोकेशन के बारे में बात करते हैं, कहाँ पर है? कर्नाटक, यहाँ पे देख लो कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल, ये तीन राज्यों में लोकेटेड है, तीन राज्यों की बाउंड्री पर ये लोकेटेड है। कौन सा? मुदुमलाई टाइगर रिजर्व। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क इसके बाउंड्री में लगाते हैं, वो भी आपको आइडिया होना चाहिए। यूपीएससी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा, इस नेशनल पार्क से किसकी बाउंड्री लगती है, इस टाइगर रिजर्व से किसकी बाउंड्री लगती है, ऐसे आइडिया यूपीएससी क्वेश्चन पूछ लगता है। तो वायनाड का एक टाइगर रिजर्व है, ठीक है, वायनाड केरल का एक टाइगर रिजर्व जिसका नाम है वायनाड वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य, इससे बाउंड्री लगती है इसकी। वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इससे अभ्यारण्य बाउंड्री लगती है किसकी? मुदुमलाई टाइगर रिजर्व की। साथ ही साथ में Bandipur national park, Bandipur national park कहाँ का? कर्नाटक का। तो एक तो हमने देखा वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से लगती है, एक बांदीपुर नेशनल पार्क है उसे बाउंड्री लगती है, फिर मुथुकुट्टी नेशनल पार्क है ये भी कर्नाटक है, इससे बाउंड्री लगती है, फिर साइलेंट वैली है इससे भी बाउंड्री लगती है। तो साइलेंट वैली, मुथुकुट्टी, बांदीपुर तीनों से बाउंड्री लगती है। इसके अलावा वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उससे भी बाउंड्री लगती है। फिर नीलगिरी जो बायोस्फीयर रिजर्व है, सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व है और भारत का ये पहला बायोस्फीयर रिजर्व, इससे भी बाउंड्री लगती है मुदुमलाई टाइगर रिजर्व की, ठीक है। यहाँ पर मोयार रिवर है, कौन सी रिवर है? मोयार रिवर, वो भी यहाँ से बहती है या प्रवाहित होती है, इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। क्या क्या देखने को मिलता है? सांगोन है, सूखे वन है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती है। तो मुदुमलाई टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु की बाउंड्री पर लोकेटेड है, तीनों राज्यों के बीच में है। कौन कौन से यहाँ पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या नेशनल पार्क है? तो वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि केरल की है वो लोकेटेड है, फिर बांदीपुर नेशनल पार्क जो कि कर्नाटक का है, फिर मुथुकोटी नेशनल पार्क जो कि कर्नाटक का है, फिर साइलेंट वैली, ये तीन नेशनल पार्क है जो इससे बाउंड्री लगाते हैं। फिर नीलगिरी जो बायोस्फीयर रिजर्व है, सबसे पहला भारत का बायोस्फीयर रिजर्व है, वो भी इससे बाउंड्री लगाता है। मोयार रिवर यहाँ से प्रवाहित होती है, कुछ चीज़ें भी यहाँ पे देखने को मिलती है, सूखे वन है, सागौन है वगैरह, वो इतना बहुत आइडिया रखने की आवश्यकता है नहीं आपको, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट है बम्बल्स के बारे में। बम्बल्स क्या है? बम्बल्स एक मधुमक्खी है, ठीक है। तो ये एक सामाजिक मधुमक्खी है, मतलब इंसानों की तरह आसपास के जीवन में रहती है। और ये कहाँ पर देखने को मिलती है? ये समशीतोष्ण, समशीतोष्ण मतलब टेम्परेट रीजन होता है, ठंडा रीजन, वहाँ पर ये देखने को मिलती है। इसकी ढाई सौ से दो सौ पचास से ज़्यादा इसकी प्रजातियाँ देखने को मिलती है। उत्तरी नॉर्थ गोलार्ध में ज़्यादा देखने को मिलती है। ये पौधे के जो रस वगैरह होते हैं उसे इकट्ठा करती है, उससे अपना खाना बनाती है, यानी शहद वगैरह बनाने का काम करती है। ये काले और पीले रंग के होते हैं और कीड़ों के समान दिखाई देते हैं, ठीक है। इनकी अलग ही भिनभिनाहट होती है, मतलब आवाज़ बहुत ही अलग होती है, ठीक है। किस प्रकार से रहती है? इस प्रकार से अपना घोंसला बना लेती है, ये इस प्रकार से छत्ते वाला अपना घोंसला बना लेती है, इस प्रकार से ये अपना जीवन यापन करती है। इसमें एक भौरा होता है, लेकिन भौरा शहद नहीं बनाता है, ये शहद बनाने के काम करती है। इनमें जो मादा होती है ना, फीमेल, फीमेल लीड होती है, एक फीमेल होती है, बाकी सारे मेल होते हैं और वो शहद बनाने का काम करते हैं। और मा, मादा होती है मतलब फीमेल, वो इनकी अध्यक्षता करती है, ठीक है। इनके लिए मेन काम है वो फीमेल द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है अग्निपथ स्कीम के बारे में। सुप्रीम कोर्ट पे एक याचिका दर्ज की गई थी कि ये जो दिल्ली हाईकोर्ट का जो न्यायालय है ना, दिल्ली हाईकोर्ट के द्वारा एक डिसीजन दिया गया था, उसको आप पलट दो और अग्निपथ जो स्कीम है उसको खारिज कर दो। बट सुप्रीम कोर्ट ने उस जो पिटीशन दर्ज की थी उसको ही खारिज कर दिया। दिल्ली हाईकोर्ट के जो फैसला था उसको खारिज नहीं किया। अब अग्निपथ स्कीम के बारे में बात कर लेते हैं। अग्निपथ स्कीम में क्या होता है, ये short service man power model है, यानी कि कम समय के लिए, कितने, चार सालों के लिए, कितनी एज होती है, सत्रह से इक्कीस वर्ष की एज है, वो व्यक्ति इसमें शामिल हो सकता है। चार सालों के लिए वो देश की सेवा करेगा और बाद में चार साल बाद में क्या होगा, सेवेंटी फाइव परसेंट है उनको अपने त्याग करनी पड़ेगा, मतलब जो भी ज्वाइनिंग दे रखी है उनको छोड़ना पड़ेगा, उनको दस लाख रुपए दिए जाएंगे और पच्चीस परसेंट है, ट्वेंटी फाइव परसेंट है वो अगले पंद्रह सालों के लिए काम करेंगे, यानी वो परमानेंट रूप से कार्य करेंगे। इसका उद्देश्य क्या है, कम आयु वाले लोग हैं वो चार से पाँच सालों के लिए भारतीय सेवा में शामिल हो और भारतीय सेवा को आगे बढ़ा सके। फायदे क्या है भारत में, इसमें क्या होगा, युवा होंगे वो भारतीय सेवा में काम कर पाएंगे, सेना में काम कर पाएंगे, इसमें पेंशन में कमी आएगी, भविष्य के लिए सैनिक तैयार किए जाएंगे और रोजगार भी दिए जाएंगे। एज क्या सेवेंटी फाइव से थर्टी ट्वेंटी थ्री ईयर है, मतलब इन दोनों के बीच में पात्र कर सकते हैं। अगर किसकी एज इस दोनों के बीच में तो वो बन सकता है। और अधिकारी रैंक के उनके नीचे तक है, अधिकारी रैंक के लिए उसके नीचे जो कार्मिक होते हैं वही शामिल किए सकते हैं। अधिकारी रैंक तो आप प्रमोशन से ही बन सकते हो, उसके लिए अलग अलग एग्जाम भी होती है। फिर नेक्स्ट है यूएनएफपीए की एक रिपोर्ट के बारे में, state of world pollution report किसके द्वारा जारी की जाती है, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष के द्वारा ये रिपोर्ट रिलीज की जाती है। इसमें कुछ पॉइंट दे रखे, ज़्यादा सारे पॉइंट तो आपको रखने की याद आवश्यकता है नहीं, पहले चीज़ पता होनी चाहिए ये रिपोर्ट रिलीज कौन करता है, state of world pollution report ये संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष के द्वारा रिलीज की जाती है। और इसने कहा है कि भारत की जनसंख्या सतहत्तर तक, मतलब सतहत्तर वर्षों के बाद में भारत की जनसंख्या दो गुनी हो जाएगी, इसके बारे में बोल रखा है। काफ़ी ज़्यादा पॉइंट कर रखे, आपको इतने सारी याद रखने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। इस रिपोर्ट के बारे में पता होना चाहिए कौन रिलीज करता है। फिर नेक्स्ट जो है प्रोटेस्ट कैंसर के बारे में एक रिपोर्ट आई कि भारत में प्रोटेस्ट कैंसर है उनके मामले बढ़ रहे हैं, ठीक है। अब हम देख लेते हैं प्रोटेस्ट कैंसर होता है क्या। प्रोटेस्ट कैंसर क्या होता है, एक मतलब ह्यूमन इंसान होता है ना, मानव, उसमें प्रोटेस्ट ग्रंथि होती है। ये जो होता है ना इंसान का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं उनके नीचे एक ग्रंथि होती है, एक ग्लैंड होती है जिसे प्रोटेस्ट ग्रंथि कहा जाता है। माने कि मूत्राशय के नीचे एक प्रोटेस्ट ग्रंथि होती है, उसमें कैंसर हो जाता है, जिनके कारण क्या होता है, शुक्राणु होते हैं वो पोषण और परिवहन नहीं कर पाते हैं, ये प्रोटेस्ट ग्रंथि होती है, इसी के कारण ये परिवहन करते हैं, पर इस कैंसर के कारण वो कर नहीं पाते हैं। तो प्रोटेस्ट ग्रंथि में, प्रोटेस्ट ग्लैंड में कैंसर होता है, उसे प्रोटेस्ट कैंसर कहा जाता है। इसमें क्या होता है, रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इसमें बढ़ रहे हैं, कुछ जोखिम जोखिम भी बढ़ रहे हैं। अब इसके लक्षण क्या होते हैं, आमतौर तो इसके लक्षण स्टार्टिंग में दिखे नहीं जाते, बाद में धीरे धीरे देखने को मिलते हैं। क्या होता है, बार बार आपको टॉयलेट लगेगी और भी सारी मूत्र होगा, उसका रंग चेंज हो जाएगा, दर्द होगा, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। किसमें, प्रोटेस्ट कैंसर में। स्टार्टिंग में नहीं बनी मिलेगी पर बाद में धीरे धीरे देखने को मिल जाएगी। और इसमें क्या होता है, रिस्क फैक्टर क्या, जांच कैसे की जाती है, जांच करने के लिए क्या होता है, प्रोटेस्ट विशिष्ट एंजिन यानी कि प्रोटेस्ट स्पेशल एंटीजन का यूज किया जाता है, पीएसए टेस्ट किया जाता है। पीएसए टेस्ट, ये टेस्ट है वो ब्लड में किया जाता है। अगर इसकी हाई मात्रा है इसका मतलब प्रोटेस्ट कैंसर देखने को मिल सकता है। उपचार कैसे किया जाता है, सर्जरी की जाती है। ये जो रेडिकल प्रोटेस्ट होता है इसके द्वारा जो ये प्रोटेस्ट ग्रंथि होती है इसमें काट दिया जाता है, चेंज कर लिया जाता है। हार्मोनल थेरेपी की जाती है, बेकरी थेरेपी भी की जाती है प्रोटेस्ट कैंसर में। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था प्रोटेस्ट कैंसर के बारे में। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.